नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। लेकर आ गए हैं सौ सुपर फास्ट प्रश्न वन लाइनर के फॉर्मेट में, जो कि आपको बहुत पसंद आते हैं, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन हो जाते हैं। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। रेशम उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो दूसरा स्थान है। पंचतंत्र मूल रूप से लिखी गई है तो विष्णु शर्मा द्वारा लिखी गई है। पीआईएल क्या होता है? तो एक जनहित याचिका होती है पीआईएल। सरक्रीक विवाद किन दो देशों के मध्य है? तो भारत और पाकिस्तान के मध्य में है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहां पर स्थित है? तो ये भोपाल में स्थित है। भारत द्वारा सबसे अधिक विदेशी मुद्रा किस वस्तु के आयात पर व्यय की जाती है? तो पेट्रोलियम पदार्थ पर। सेब के फल में लाली का कारण क्या है? तो एंथोसाइनिन है। किस कृषि विज्ञान को नोबेल, किस कृषि वैज्ञानिक को नोबेल का शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो उनका नाम था नॉर्मन बोरलॉग। निर्माण के तहत सिंचाई व्यवस्था का लक्ष्य निर्धारित किया गया है तो 10 मिलियन हेक्टेयर भूमि का सिंचाई व्यवस्था करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। भारत निर्माण के अंतर्गत दूरसंचार सेवाओं हेतु निर्धारित लक्ष्य क्या है? तो दूरसंचार छियासठ हजार आठ सौ बाईस गांवों तक वीपीटी सुविधा प्रदान करना ये लक्ष्य है। विलेज पब्लिक टेलीफोन प्रदान करना। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति को किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक अधिकार, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक अधिकार दिए गए हैं? अनुच्छेद सत्रह के अंतर्गत। जल प्रदूषण निवारण तथा नियंत्रण अधिनियम लागू हुआ है तो उन्नीस सौ सैंतालीस में लागू हुआ है। दलीय व्यवस्था किस एक व्यापक व्यवस्था का अंग है? तो आर्थिक व्यवस्था का अंग है। भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक कौन सा है? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का उद्देश्य क्या है? तो गांवों को मुख्य सड़क से जोड़ना, पक्की सड़क को बनाना। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम पारित हुआ था तो ये 2005 में पारित हुआ था। नरसिम्हन समिति का संबंध किससे है? तो बैंकिंग संरचना के सुधारों से है। भारत सरकार की एक पहल स्वयं का लक्ष्य क्या है? तो नागरिकों को वह वहन करने योग्य एवं गुणवत्ता वाली निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराना। इसका मुख्य सार होता है पहुंच, समानता और गुणवत्ता। अक्टूबर 2015 में ई सहयोग योजना प्रारंभ की गई थी, तो ये आयकर विभाग द्वारा ई सहयोग योजना प्रारंभ की गई थी। प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं तो हरित पादप प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं। केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को किससे प्राधिकार प्राप्त होते हैं? तो भारतीय संविधान से प्राधिकार प्राप्त होते हैं। प्रशासनिक सुधार आयोग उन्नीस सौ सड़सठ के अध्यक्ष कौन थे जिसमें पहली बार लोकपाल तथा लोकायुक्त बनाने की संस्तुति की गई थी? तो मोरारजी देसाई। केंद्र सरकार द्वारा राज्यों को गैर योजना अनुदान किसकी अनुशंसा पर दिया जाता है? तो वित्त आयोग की अनुशंसा पर दिया जाता है। राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल करता है। प्रवर्तन निदेशालय की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ छप्पन में हुई। कौन सा एक क्षेत्रीय परिसरों का लक्षण है? तो एक, यह एक गैर संवैधानिक संस्था है, क्षेत्रीय परिषद। किस यंत्र का भूकंप तरंगों के मापन के लिए उपयोग होता है? तो सीस्मोग्राफ का यूज होता है। कौन सा हिमनद सबसे बड़ा है? तो सियाचिन, गंगोत्री हिमनद या ग्लेशियर सबसे बड़ा है। मिशिगन सुपीरियर ओंटारियो और ईरी में से कौन सी झील पूर्णतः संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है? तो मिशिगन झील पूर्णतः संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। भारत के किन राज्यों में थारू जनजाति निवास करती है? तो उत्तराखंड तथा उत्तर प्रदेश में थारू जनजाति निवास करती है। गैबन, गिनी, गिनी बिसाऊ और यो गोयाना में से कौन अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है? तो गोयाना स्थित नहीं है, बाकी सभी स्थित है। किस देश समूह की सीमा इजराइल से लगती है? तो लेबनान की, सीरिया की, जॉर्डन और मिस्र, ये चार देशों की जो सीमा है ये इजराइल से लगती है। आर्कटिक महासागर का सबसे गहरा स्थान कौन सा है? तो यूरेशियन बेसिन आर्कटिक महासागर का सबसे गहरा स्थान है। लाल सागर एक उदाहरण है, तो अक्षीय द्रोणिका लाल सागर एक उदाहरण है। शीत महासागर धारा नहीं है, तो अगुलहास धारा ये शीत महासागर धारा नहीं है। किसे यूरोप की तेल राजधानी कहा जाता है? तो एबरडीन को यूरोप होना चाहिए, यूरोप लिख दिया है यहाँ पर। यूरोप की तेल राजधानी कहा जाता है एबरडीन को। ट्राई किस क्षेत्र की नियामक संस्था है? तो दूरसंचार के लिए बनाया है ट्राई को। ट्राई का फुल फॉर्म क्या होता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। स्टॉक एक्सचेंज में कौन सट्टेबाज नहीं है? तो दलाल सट्टेबाज नहीं कहलाते हैं। ध्वनि का एक महत्वपूर्ण अभिलक्षण या तारत्व पिच है जो निर्भर करता है, तो ये आवृत्ति पर निर्भर करता है। ध्वनि प्रदूषण माप की इकाई है, तो डेसिबल ध्वनि प्रदूषण माप की इकाई है। Digital locomotive works D L W Varanasi अब बनाता प्रदान करता है, तो डीजल एवं विद्युत इंजन दोनों। पहले सिर्फ डीजल इंजन बनते थे बनारस में, अब विद्युत विद्युत इंजन भी बनने लगे हैं। उत्तर प्रदेश के किस जनपद में अगरिया जनजाति, आपने सुना होगा, तो अगरिया जनजाति निवास करती है मिर्जापुर में। वुमेन पावर लाइन 1090 ये नंबर लॉन्च किया गया था, योजना ये कब प्रारंभ हुई थी? तो वुमेन पावर लाइन के नाम से जाना जाता है। आप 1090 डायल करके हेल्प मांग सकते हैं। ये 5 नवंबर 2012 को रिलीज़ की गई थी, प्रारंभ की गई थी ये योजना। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत ग्राम स्तर के जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता है उनको क्या बोला जाता है? तो उनको आशा कार्यकर्ता बोला जाता है, ठीक है। एक सुरंग में 100 वाट क्षमता वाले 5 बल्ब लगातार 20 घंटे जलाए जाएंगे तो संपूर्ण विद्युत कितनी खर्च होगी? तो 10 यूनिट बिजली खर्च हो जाएगी। कौन सा एंजाइम प्रोटीनों को एमिनो अम्लों में विघटित कर देता है? तो पेप्सिन प्रोटीनों को एमिनो अम्लों में विघटित कर देता है। समुद्री घास महत्वपूर्ण स्रोत है, तो आयोडीन का महत्वपूर्ण स्रोत है। द्विआधारी पद्धति के एक किलोबाइट मतलब केबी के बराबर होता है, तो एक केबी आपका 1024 बाइट के बराबर होता है। वाईफाई के अंतर, वाईफाई के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसका क्रियान्वयन ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क द्वारा किया जाता है। वाईफाई बिना केबल के आपके मोबाइल में कनेक्ट हो जाता है। हाँ, आपको घर पर यदि नेट लगवाना है तो फाइबर केबल आती है, लेकिन मोबाइल में वहाँ से आपको डायरेक्ट कुछ तार नहीं लगाना पड़ता, वाईफाई डायरेक्ट काम करता है। किसका मस्तिष्क उसके शरीर के अनुपात में बड़ा होता है? तो चींटी का मस्तिष्क उसके शरीर के अनुपात में बड़ा होता है। सुई चुभाने पर निम्नलिखित अंगों में से कौन सा दर्द महसूस नहीं करेगा? तो सुई चुभाने पर मस्तिष्क दर्द महसूस नहीं करेगा। किस जंतु में खुर नहीं पाए जाते हैं? तो गीदड़ में खुर नहीं पाए जाते हैं। कौन सा जानवर ठोस मूत्र उत्सर्जित करता है? तो कंगारू और चूहा ये ठोस मूत्र उत्सर्जित करते हैं।
कौन सा अनाज मानव निर्मित है? तो ट्रिटिकेल मानव निर्मित अनाज है। मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम कहलाता है तो गौस, गौसमिर रेशम कहलाता है। विंध्य क्षेत्र के किस शिलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? तो लेखैया से सबसे ज्यादा मानव कंकाल मिले हैं। एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल कहाँ से निकले हैं? तो दमदमा से निकले हैं। कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण, कांस्य और लोह युग का त्रियुगीय विभाजन किया था तो ये थॉमसन ने किया था। कौन उपनिषदों में उल्लिखित पंचाल का दार्शनिक नरेश था? तो प्रवाहण जावली, ये पंचाल का दार्शनिक नरेश था। चौदहवीं सदी ईसा पूर्व का एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन है प्राप्त हुआ है तो ये बोजक कोई से प्राप्त हुआ है। बुद्ध द्वारा रूपांतरित व्यक्तियों में से कौन सा अंतिम था? तो सुभद्र अंतिम था। कौन जैन धर्म के अनंत चतुष्ट में शामिल नहीं है? तो अनंत शांति ये चतुष्ट में शामिल नहीं है। जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ किस स्थानों से संबंधित थे? तो ये वाराणसी से संबंधित हैं। किस अभिलेख में अशोक का अभिलेख भी पाया गया है? तो महाक्षत्रप रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख में अशोक का अभिलेख भी पाया गया है। अशोक के अभिलेखों में से किसमें दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख किया गया है? तो द्वितीय मुख्य शिलालेख में दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख है। किस शासक के लिए एक ब्राह्मण प्रयुक्त हुआ है? तो गौतमी पुत्र सातकर्णी को एका ब्राह्मण कहा जाता है। कुषाण राजवंश के सिक्के पाए जाते हैं तो स्वर्ण और ताम्र के कुषाण शासक ने, शासन में सिक्के चलाए गए थे। गुप्त राजवंश के सिक्के पाए जाते हैं तो सोने के और रजत के, ये दोनों सिक्के चले हैं गुप्त राजवंश में। सातवाहन राजवंश में सिक्के पाए जाते हैं तो सातवाहनों ने चांदी के सिक्के चलाए हैं, तांबे के, सीसे के और पोटीन के सिक्के चलाए हैं। कलचुरी राजवंश में सिक्के बने होते थे तो स्वर्ण के, रजत के और ताम्र के सिक्के कलचुरी राजवंश। रंगमहल संस्कृति संबंधित है तो ये कुषाण युग से संबंधित है। समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर किसका लेख मिलता है? तो जहांगीर का लेख मिलता है। किसने बोधगया में सिंगली भिक्षुओं के लिए विहार बनाने की अनुमति दी थी? तो ये समुद्रगुप्त द्वारा अनुमति दी गई थी। द्वैत के प्रतिपादक थे तो रामानुज विशिष्टाद्वैत के प्रतिपादक थे। उत्तर रामचरित के लेखक कौन थे? तो भवभूति उत्तर रामचरित के लेखक थे। कलिंग युद्ध का विवरण हमें ज्ञात होता है तो तेरहवें शिलालेख से ज्ञात होता है कलिंग युद्ध का विवरण। दश कुमार चरितम रचनाएं किसने, किससे संबंधित है? तो ये दंडी से संबंधित है दश कुमार चरितम रचनाएं। किरातार्जुनियम रचनाएं किससे संबंधित है? तो ये भारवी से संबंधित है किरातार्जुनियम रचनाएं। प्राचीन भारतीय विचारकों में से किसने विधि व्यवस्था की सर्वाधिक व्यवस्थित रूप से व्याख्या की है? तो आप स्तंभ ने विधि व्यवस्था की सर्वाधिक व्यवस्थित रूप से व्याख्या की है। किसने हूण शासक मिहिरकुल को पराजित किया था? तो यशोवर्मन ने हूण शासक मिहिरकुल को पराजित किया था। किसने हर्षवर्धन को पराजित किया है? तो पुलकेशिन द्वितीय ने। पृथिव्या प्रथम वीर उपाधि किसकी है? तो ये समुद्रगुप्त की उपाधि है पृथिव्या प्रथम वीर। किसका शिखर द्रविड़ शैली में बना हुआ है? तो ग्वालियर का तेली मंदिर जो है उसका शिखर द्रविड़ शैली में बना हुआ है। पद्मनाभ स्वामी मंदिर कहाँ स्थित है? तो तिरुवनंतपुरम में पद्मनाभ स्वामी मंदिर स्थित है। शिव मंदिर कहाँ स्थित है? तो तंजावुर में शिव मंदिर स्थित है। श्रीरंग मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये तिरुचिरापल्ली में स्थित है श्रीरंगम मंदिर। अजंता की गुफाओं में से किसमें प्रणपाणी अवलोकितेश्वर का चित्र पाया गया है? तो प्रण जो है पप्र प्राणी अवलोकितेश्वर का चित्र गुफा संख्या एक में पाया गया है। तंजावुर के बृहदीश्वर मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो राजराज प्रथम ने कराया था। किस चोल शासक को चोल गंगम नामक बृहद कृत्रिम झील बनाने का श्रेय दिया जाता है? तो राजेंद्र प्रथम को। अष्टांग हृदय संहिता किससे संबंधित ग्रंथ है? तो ये चिकित्सा शास्त्र से संबंधित ग्रंथ है। कौन राजा मोहम्मद गौरी द्वारा चंदावर के युद्ध में पराजित किया गया था? तो जयचंद। विक्रमशिला विहार का संस्थापक कौन था? तो धर्मपाल था। इल्तुतमिश के राज्यकाल में सल्तनत काल की राजधानी क्या थी? तो दिल्ली थी। सल्तनत के किस सुल्तानों ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी को दिल्ली स्थानांतरित किया? तो इल्तुतमिश ने कर दिया था। और ये हो गए आपके 100 से प्लस क्वेश्चन। यहाँ पर 103 क्वेश्चन लेकर आया था और सुपर फास्ट खत्म भी हो चुके हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करो। आपको मुझे कमेंट करके बताना है इल्तुतमिश किस वंश का शासक था, इल्तुतमिश किस वंश का शासक था, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कौन सा वंश था। देखते हैं आप लोगों में से कितने लोगों को पता है इल्तुतमिश का वंश। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपने ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।